जहां पे 39 most polluted cities हैं, हमारी केन सरकार कोई भी responsibility लेने के लिए तयार नहीं है, हमारी केन सरकार एलान करती है smart city, smart city, क्या खाक smart city आप हमें देंगे, जब हमारे बच्चे बढ़िया हवा ही नहीं हो, हवा में सांस नहीं ले सकते, तो smart city क्या होगी, काज़ों पे smart city होगी, जब 39 दुनिया की most polluted cities हमारे देश में हैं, तो आप क्या smart city की बात कर रहे हैं, पहले तो आपको चाहिए कि आप इस पे action लें, आप ये बताएं देश को कि अगर देश की इतनी बड़ी आवादी, अगर हम देखें, नौर्थ इंडिया का ही जो इंडो गैंसेटिक प्लेन हैं उसमें 70 करोड लोग रहते हैं, ये 70 करोड लोगों के जो फेफडे हर साल वायू प्रदूशन की वज़े से खराब हवा में सांस ले रहे हैं, वो खराब हो रहे हैं, लेकिन केन सरकार कुछ भी action नहीं ले रही है, कोई vision नहीं है, कोई short term, long term, कोई plan नहीं है, और आप देख experts के पैसों से बनी है, ये website, ये data जो है, ये हमारे ही पैसे खट चुएं, इस data को खटा करने में, तो क्या हमें हक नहीं है, जानने का कि आज की तारीक में कौन सी सरकार काम कर रही है, और कौन से राज की सरकार काम नहीं कर रही है, आज हमारी दो मांगे हैं, पहली मांग कि आप नौर्थ इंडिया के जितने स्टेट्स हैं, उन स्टेट्स के सारे जो परियावन मंत्री हैं, मुक्य मंत्री, उनकी एक हाई लेविल मीटिंग बुलाईए, आप बताईए हमें कि आप क्या एक्शन लेने वाले हैं, पूरे नौर्थ इंडिया की पॉपुलेशन के लि हुई हैं, अगर ये सब अक्शन नहीं होता, तो आपके मेरे हमारे बच्चों के फेफड़े ऐसे ही खराब होते रहेंगे, और केन सरकार सोती रहेगी, वो कुछ भी काम नहीं करेंगे, बस ब्लेम गेम करते रहेंगे, सिर्फ एक दिल्ली सरकार है, जो विंटर अक्शन प् प्लांट से हमने सब बंद करें, सारी इंडस्ट्री हमने क्लीन फ्यूल की तरफ माइग्रेट करी, हमने एलेक्रिक वहिकल्स पॉलिसी लाई, हमने रोड डस, कंस्रक्शन डस, सब पे काम किया है, लेकिन और सारी राज सरकारे जब तक इस तरह से आक्शन प्लान नहीं बना काम नहीं करती, नौर्ट